हेलो सुपर किड्स, आज हम पढ़ेंगे My Silly Sister, जो कि है एक चैप्टर जिसमें वो जो बॉय है वो बताता है अपनी सिली सी सिस्टर के बारे में, मतलब एक छोटी सी अभी जो उसकी सिस्टर है उसके बारे में। सो वो कहता है mother your baby is silly. So वो कहता है अपने मम्मा को कि मम्मा जो ये सिस्टर है मेरी, जो बेबी है वो कितना ज़्यादा बच्चे जैसा है, छोटे बच्चे जैसा। अभी वो वैसे छोटा बच्चा ही होता है। She does not know the difference between the lights in the streets and the bright stars. अभी क्योंकि वो इतना छोटा होता है सो उसको डिफरेंस नहीं पता होता, फर्क नहीं पता होता जो स्ट्रीट लाइट्स होती हैं और जो सितारे होते हैं उन दोनों के बीच में जो डिफरेंस है वो अभी छोटे से बेबी को नहीं पता। When we play with pebbles she think they are real foods. So जब हम पत्थर के साथ खेल रहे होते हैं, जो मेरी सिस्टर है उसको लगता है कि वो तो असली खाना है। She even tries to put them into her mouth, और वो उनको खाने की भी ट्राई करती हैं। When I open a book for her and ask her to learn A B C, जब मैं अपनी सिस्टर को पढ़ाने की ट्राई करता हूँ और कहता हूँ कि ए बी सी पढ़ो, so she tears the pages with her hands, वो अपने हाथों से उन पेजेस को फाड़ के और खुश हो जाती है और हंसने लग जाती है। This is your baby's way of doing her lessons. तो वो अपने मम्मा को कहता है कि ये देखो, ये ऐसे पढ़ती है क्या, ये कोई पढ़ने का तरीका है? ये देखिए, ये छोटी सी बेबी गर्ल इस पेजेस को फाड़ देती है, है ना। When I shake my head at her in anger and scold her, जब मैं अपना सिर हिला के उसको ऊपर थोड़ा सा गुस्सा होता हूँ, उसको डांटता हूँ और उसको नोटी बुलाता हूँ, she laughs and thinks it is great fun. वो हंसती है और उसको लगता है कि ये तो मैं मजाक कर रहा हूँ। Everybody knows that father is away. सबको पता है कि जो पापा हैं वो गए हुए हैं। But sometimes I call out father playfully, पर मैं कभी-कभी अपने सिस्टर के सामने बोलता हूँ कि पापा जरा बात सुनो। So she looks quickly about her in excitement and thinks that father is near. जबकि सबको पता है कि पापा तो बाहर गए हुए हैं, पर उसको फिर भी लगता है कि पापा पास में ही हैं। उसको ये नहीं पता होता कि पापा तो अभी बाहर काम पे गए हुए हैं। Sometimes I hold her, hold a class with the donkeys that our washerman brings to carry away the dirty clothes. So मैं कभी-कभी जो donkeys होते हैं उनको क्या कहते हैं अपने साथ जब कैरी करके चलता हूँ, क्या कहते हैं अपने साथ मतलब क्या कहते हैं पास में रखता हूँ, उनकी देखभाल करता हूँ। जब जो वॉशरमैन होते हैं, कपड़े धोने वाले जो धोबी अंकल होते हैं, वो अपने कपड़े धोने के लिए जाते हैं। I warn her that I am the school master. मैं उसको बोलता हूँ कि मैं तो प्रिंसिपल हूँ, मैं स्कूल मास्टर हूँ, और वो कोई ज़्यादा शोर ना मचाए।
Only then she keeps quiet, तभी वो चुप हो जाती है, नहीं तो नहीं होती। I insist that she should call me दादा, मैं उसको बोलता हूँ कि वो मेरे को दादा ही बुलाए। Your baby wants to catch the moon, कि मम्मा जो मेरी सिस्टर है वो तो चांद को पकड़ना चाहती है। She is really funny, वो बहुत ही ज़्यादा मजाक करती है और बहुत ही ज़्यादा हंसाती है। Mother, your baby is silly, she is so childish, so very childish. कि मम्मा जो मेरी सिस्टर है, आपका जो बेबी है वो कितना ज़्यादा सिली है, वो कितना ज़्यादा छोटा जैसे बेबी जैसा है। सो, आज हमने पढ़ा इस बहुत सी अच्छी स्टोरी को जिसका नाम है My Silly Sister. सो अगर आपका भी कोई छोटा ब्रदर सिस्टर है, सो आप भी जानते होंगे कि वो ऐसे सिली होते हैं, पर जैसे ग्रो हो जाते हैं तो वो आपकी तरह एक सुपर किड बन जाते हैं। सो अगर आप भी बनना चाहते हैं एक सुपर किड, सो कर दीजिए नीचे रेड कलर के बटन के ऊपर टैप टैप टैप। अगर आप वो कर चुके हैं सो अपने फ्रेंड्स को भी बोलिए कि वो भी बन जाएंगे सुपर किड्स अगर वो कर देंगे Ande Ka Fanda को सब्सक्राइब। अगर आप अपने दोस्तों को भी बता चुके हैं तो आप कर दीजिए स्क्रीन के ऊपर टैप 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 अगर आप आना चाहते हैं हमारे साथ हमारे नेक्स्ट एडवेंचर पे। तो चलिए super kids, I will meet you in our next adventure. Tap tap tap.